प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत की उपलब्धियां किसी से छुपी नहीं हैं। आज भारत तकनीकी प्रगति में दुनिया का अगुआ बनकर सामने आया है। ग्यारह मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने पोखरण परीक्षण के माध्यम से परमाणु प्रौद्योगिकी का नया अध्याय लिखा था। तभी से इस दिन को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रस्तुत है ये रिपोर्ट।
ग्यारह मई का दिन भारत की तकनीकी प्रगति और इतिहास में एक महत्वपूर्ण क्षण है। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसी दिन भारत ने अभूतपूर्व पोखरण परीक्षण के माध्यम से परमाणु प्रौद्योगिकी में अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया था। तब से लेकर अब तक भारत हर बरस राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के मौके पर तकनीक की दुनिया में अपनी उपलब्धियां दुनिया के सामने रखता है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस एक वार्षिक उत्सव है जो वैज्ञानिक उत्कृष्टता और तकनीकी प्रगति की निरंतर खोज को बढ़ावा देता है, साथ ही अपने वैज्ञानिक इतिहास को याद करने को प्रेरित करता है।
In twenty twenty-four, the celebration will include events, seminars and discussions highlighting India's achievements and advancements in science, technology and innovation. It also provides an opportunity to reflect on how technology has transformed our lives and continues to drive the progress in various fields, from healthcare to digital communications to sustainable development and clean energy.
Bharat के दूरदर्शी नेता और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा शुरू किया गया राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरणा का प्रतीक है।
Nowhere else in the world have we witnessed the digital transformation of an entire country with more than a billion people who have access to digital technology, thus bridging this vast digital divide. This includes initiatives like DigiLocker, Aadhaar, MyGov, U P I, and all other massive digital public infrastructure initiatives which are actually served free as digital public goods.
राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस सिर्फ पीछे मुड़कर देखने का नहीं है, बल्कि भविष्य की चुनौतियों से लोहा लेने का है। इस वर्ष राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस का विषय सतत भविष्य के लिए स्वच्छ और हरित प्रौद्योगिकी हमारे समय की तात्कालिकता को दर्शाता है। ये हमारी दुनिया की बेहतरी के लिए नवाचार का उपयोग करने का एक स्पष्ट आह्वान है। तापस भट्टाचार्य की रिपोर्ट, डीडी न्यूज।